नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KAIVALYA_Academy पर। देखिए, हमारा ये Ghatna_Chakra के आधुनिक भारत के इतिहास का डिस्कशन चल रहा था, जहां पर आज हम लोग बात करेंगे फिलहाल इस लेक्चर में स्वराज पार्टी के गठन को लेकर के। देखिए, इसके पहले कि प्रश्नों की तरफ चलें, थोड़ा सा एक भूमिका बांधते हुए चलते हैं। स्वराज पार्टी का गठन किस प्रकार से और किन अवस्थाओं में किया गया था, इसके बारे में जानते हुए हम लोग आगे प्रश्नों की तरफ चलते हैं। सबसे पहले देखिए, हमने देखा पिछले लेक्चर में कि असहयोग आंदोलन जो है वह समाप्त कर दिया गया था गांधी जी के द्वारा चौरी चौरा के कांड के बाद। उसके बाद ब्रिटिश सरकार ने गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया और उनको छः वर्ष की कारावास की सज़ा हो चुकी थी और साथ ही साथ कांग्रेस के कई नेताओं को भी गिरफ्तार कर लिया गया था। इस अवस्था में चूंकि उस समय असहयोग आंदोलन से विभिन्न प्रकार के युवा नेता जुड़ रहे थे और उनमें असीम जोश जो है वह भरता जा रहा था आज़ादी को लेकर के। चूँकि असहयोग आंदोलन द्वारा यह नारा दिया गया था कि एक वर्ष में स्वतंत्रता या एक वर्ष में पूर्ण स्वराज का नारा जो है वह गांधी जी ने दिया था इस आंदोलन के साथ ही साथ या इस आंदोलन के लक्ष्य के रूप में। तो फिलहाल जब यह आंदोलन वापस ले लिया गया और राजनीतिक निष्क्रियता या राजनीतिक शून्यता का माहौल पूरे देश में फैला हुआ था, उसी समय कांग्रेस के अंदर कुछ नए विचार आते हैं। इन नए विचारों के तहत जो है उनमें शामिल थे मोतीलाल नेहरू और सी आर दास। इनके द्वारा जब कांग्रेस का गया अधिवेशन हो रहा था 1922 वाला, जिसकी अध्यक्षता जो है वह सी आर दास के द्वारा की जा रही थी, इसी में सी आर दास के द्वारा यह प्रस्ताव पेश किया गया कि क्यों ना कांग्रेस जो है वह विधानसभा के चुनाव और केंद्रीय लेजिस्लेटिव असेंबली के चुनाव में भाग ले और सरकार को काम करने से रोके। लेकिन यह प्रस्ताव जो है कांग्रेस के विभिन्न सदस्यों को, या यूं कह लीजिए तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी के नेतृत्व वाले विभिन्न लोगों को पसंद नहीं आया और अंततोगत्वा यह प्रस्ताव पास नहीं हो सका। परिणाम स्वरूप सी आर दास ने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया और अंततोगत्वा सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने मिलकर के कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी का गठन किया। कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी का गठन किया। इसी कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी को हम लोग स्वराज दल या इंडिपेंडेंट पार्टी के नाम से भी जानते हैं। तो यह पूरा नाम था इसका। मार्च 1923 में इस पार्टी का गठन किया गया था। कहीं-कहीं पर जनवरी 1923 भी दिया हुआ है। तो दोनों चीज़ों को आप ध्यान में रखते हुए चलिएगा। एक बार ऐसा करिएगा कि आप स्पेक्ट्रम की बुक उठा करके या किसी एनसीईआरटी को उठा करके एग्जैक्ट समय ज़रूर देख लीजिएगा। तो फिलहाल जब स्वराज पार्टी या स्वराज दल का गठन हो जाता है, या यूं कहें तो कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी का गठन होने के बाद जो लोग इसके समर्थन में थे या जो लोग इस पार्टी के विचारों के समर्थन में थे वे परिवर्तन समर्थक कहलाएं, जिनमें शामिल थे प्रमुख रूप से विट्ठल भाई पटेल, कस्तूरी रंगा, हकीम अजमल खान, मोतीलाल नेहरू, सी आर दास। और जो लोग इस परिवर्तन के समर्थन में नहीं थे वे परिवर्तन विरोधी या फिर अपरिवर्तनवादी कहलाएं, जिनमें प्रमुख रूप से सी राजगोपालाचारी, एम ए अंसारी और राजेंद्र प्रसाद शामिल थे।
फिलहाल जब यह पार्टी चुनाव लड़ती है अगला, यानी कि सितंबर उन्नीस सितंबर 1923 का जब यह पार्टी चुनाव लड़ती है तो इसके द्वारा जो है बहुत ही अच्छा, सितंबर नहीं था, नवंबर 1923 का समय था, ठीक है। सितंबर 1923 में तो कांग्रेस पार्टी का एक विशेष अधिवेशन आयोजित किया गया था दिल्ली में, क्योंकि एक अलग पार्टी स्वराज पार्टी बन गई थी और इसमें भी कांग्रेस के ही विभिन्न सदस्य जो है वह सदस्य बनते जा रहे थे और कांग्रेस पार्टी अपने विभाजन की तरफ आगे बढ़ती जा रही थी। तो इस विभाजन को रोकने के लिए सितंबर 1923 में मौलाना आज़ाद की अध्यक्षता में कांग्रेस में दिल, कांग्रेस का दिल्ली में एक विशेष अधिवेशन आयोजित किया जाता है, जिसमें स्वराज पार्टी को कांग्रेस के द्वारा मान्यता प्रदान कर दी जाती है। परिणामतः कांग्रेस पुनः विभाजन से रुक जाती है, कांग्रेस का पुनः विभाजन जो अवश्यंभावी हो चुका था वह रुक जाता है, ठीक है। कांग्रेस पार्टी विभाजन से बच गई। आगे चल करके नवंबर 1923 में जब चुनाव होते हैं तो उस चुनाव में स्वराजियों ने जो है या स्वराज दल के नेताओं ने अच्छा प्रदर्शन किया और केंद्रीय विधानमंडल की 101 निर्वाचित सीटों में इन्होंने 42 सीटों पर विजय हासिल की, जिसमें मध्य प्रांत में इनको पूर्ण बहुमत मिल गया था। बंगाल में ये सबसे बड़े दल के रूप में उभरे। बम्बई और उत्तर प्रदेश यानी कि संयुक्त प्रांत में भी इन्होंने संतोषजनक प्रदर्शन किया। हालांकि पंजाब और मद्रास में इनको अनुवांशिक सफलता या मनोवांछित सफलता जो है वह नहीं मिल पाई थी, क्योंकि वहाँ पर उस समय सांप्रदायिकता और जातिवाद का लहर जो है वह अपने चरम स्तर पर था। फिलहाल अगर हम बात करें स्वराज पार्टी की विधानसभा या केंद्रीय विधान असेंबली में महत्वपूर्ण उपलब्धियों के बारे में, तो इनके द्वारा सरकार पर दबाव बनाए जाने के बाद सरकार ने मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम या भारत शासन अधिनियम 1919 की जांच हेतु मुडीमैन कमेटी की नियुक्ति की। साथ ही साथ इन्होंने उत्तरदायी संस्था उत्तरदायी शासन की स्थापना हेतु गोलमेज सम्मेलन बुलाने के लिए सरकार पर दबाव डाला दबाव डाला। इसके अलावा अगर सर्वाधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि की बात की जाए तो प्रथम भारतीय 1925 में विट्ठल भाई पटेल ऐसे व्यक्ति बने जो प्रथम भारतीय थे और यह केंद्रीय विधानसभा के अध्यक्ष या स्पीकर के रूप में चुने गए थे। फिलहाल चूँकि 101 सीट थी टोटल निर्वाचित सदस्यों की और 42 मत ही इनको या 42 सीट ही इनको मिल पाई थी स्वराजियों को, तो इन्होंने किया क्या, बहुमत पाने के लिए, बहुमत में आने के लिए केंद्रीय विधानमंडल में एक दल का निर्माण किया जिसमें विभिन्न विपक्ष आपस में मिल करके एक दल या एक संगठन बनाते हैं और उसको कहा गया स्वराज दल।
जिसका नेतृत्व मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा किया जा रहा था। फिलहाल विट्ठल भाई पटेल जो है वह प्रथम स्पीकर चुने गए 1925 के आस 1925 में और प्रथम भारतीय अध्यक्ष थे यह। इसके बाद 1925 में जब चित्तरंजन दास की मृत्यु हो जाती है तो उसके उपरांत स्वराज दल पार्टी या स्वराज दल को काफ़ी गहरा आघात पहुंचता है और धीरे धीरे यह निष्क्रिय अवस्था में पहुंचने लगता है। एक अन्य चुनाव इसी दौरान हुए थे 1923-24 में, एक सेकंड ऊपर कहाँ जा रहा हूँ, उन्नीस सौ तेईस चौबीस के आसपास नगरीय निकायों या नगर पालिका और नगरीय स्थानीय निकायों के चुनाव होते हैं, जिसमें कांग्रेस को भी विशेष सफलता हासिल होती है। इस चुनाव के दौरान कलकत्ता के मेयर चुने जाते हैं सी आर दास, अहमदाबाद के मेयर चुने जाते हैं विट्ठल भाई पटेल और पटना के मेयर बनते हैं राजेंद्र प्रसाद और साथ ही साथ इलाहाबाद के मेयर बनते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो ठीक है, फिलहाल चलिए नवंबर 1926 के चुनाव में जब स्वराजी हार गए और लाहौर अधिवेशन में जो प्रस्ताव पारित किए गए, पूर्ण स्वराज आदि के जो प्रस्ताव पारित किए गए, उसके उपरांत 1930 में स्वराजियों ने जैसे जैसे सविनय अवज्ञा आंदोलन के माहौल देश में बनता जा रहा था तो स्वराजियों ने भी विधानमंडल को छोड़ दिया और अंततोगत्वा इस पार्टी का अंत हो गया। तो आइए चलिए चलते हैं अब सीधा प्रश्नों के बारे में बात करते हैं और देख लेते हैं प्रश्नोत्तर किस प्रकार से हमारी परीक्षा में पूछे गए थे। चलिए यहाँ पर हमारा जो पहला प्रश्न है उसमें पूछा जा रहा है कि भारत में स्वराज पार्टी की स्थापना निम्नलिखित कारणों में से एक अथवा अधिक के लिए की गई थी। पहला, गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन वापस लेना। दूसरा, काउंसिलों में प्रवेश कर तथा उन्हें काम न करने देकर 1919 के भारत शासन अधिनियम का उच्छेदन करना। तीसरा, ब्रिटिश सरकार द्वारा दमन। या चौथा, भारतीयों द्वारा इस आशय की अनुभूति की उन्हें प्रशासन का अनुभव प्राप्त करना चाहिए। कूट है एक केवल एक, बी एक और दो, सी एक दो और तीन या डी एक तीन और चार। चलिए फिलहाल इसका जो सही आंसर है वो आपने देखा, ऑप्शन नंबर बी होगा, गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन लेना और काउंसिलों में प्रवेश कर उन्हें काम न करने देने के कारण 1919 के भारत शासन अधिनियम का उच्छेदन करना स्वराजियों का यही एकमात्र उद्देश्य था। देखिए 1919 के भारत शासन अधिनियम द्वारा स्थापित केंद्रीय और प्रांतीय विधानमंडलों को कांग्रेस ने गांधी जी के निर्देशानुसार बहिष्कार किया था और 1920 के चुनावों में भाग नहीं लिया था। असहयोग आंदोलन की समाप्ति, गांधी जी की गिरफ्तारी के बाद देश में देश का वातावरण जो है वह अजीब निराशाजनक हो गया था या देश में, देश के वातावरण में एक अजीब निराशाजनक माहौल बन गया था। ऐसी स्थिति में मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ने नई विचारधारा को जन्म दे दिया। मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ने कांग्रेस के, कांग्रेस को विधानमंडलों के भीतर प्रवेश कर अंदर से लड़ाई लड़ने का विचार प्रस्तुत किया। 1923 के चुनावों के माध्यम से विधानमंडल में पहुंचने की योजना बनाई, किंतु 1922 में कांग्रेस के गया अधिवेशन में बहुमत के साथ इस योजना को अस्वीकार कर दिया गया। सी आर दास इस दौरान कांग्रेस के अध्यक्ष थे। उन्होंने कांग्रेस के अध्यक्ष पद से त्यागपत्र दिया और जनवरी 1923 में मोतीलाल नेहरू के साथ मिलकर के स्वराज पार्टी की स्थापना की, जिसका उद्देश्य चुनावों के माध्यम से काउंसिलों में प्रवेश कर उन्हें काम न करने देना था। नेक्स्ट और अगले प्रश्न के बारे में बात करते हैं। पूछा जा रहा है कि निम्न में से किसने स्वराज पार्टी का निर्माण करने के लिए कांग्रेस के अध्यक्ष पद से त्यागपत्र दिया था? तो यह थे option number A C R Das. Swaraj party का गठन डैश की असफलता के बाद हुआ। तो स्वराज पार्टी का गठन असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद किया गया था। देखिए एक्सप्लेनेशन देखना जरूरी है, देख लेते हैं। असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद स्वराज पार्टी या कांग्रेस खिलाफत पार्टी का गठन जनवरी 1923 में सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने किया। सी आर दास इसके प्रथम अध्यक्ष बने और मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव। स्वराज पार्टी ने अपने को कांग्रेस के अभिन्न हिस्से के रूप में ही प्रचारित किया था और साथ ही साथ अहिंसा और असहयोग के प्रति अपनी वचनबद्धता को भी दोहराया था। नेक्स्ट, स्वराज दल की स्थापना असफलता के बाद हुई। तो स्वराज दल की स्थापना जो है वह ऑप्शन नंबर ए के असफलता के बाद हुई थी। स्वराज पार्टी को संस्थापित किया था ए बाल गंगाधर तिलक तथा महात्मा गांधी ने, बी बिपिन चंद्र पाल तथा लाला लाजपत राय ने, सी सी आर दास तथा मोतीलाल नेहरू ने, डी सरदार पटेल तथा राजेंद्र प्रसाद ने। तो स्वराज पार्टी या कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी को संस्थापित किया था सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने, जिसमें सी आर दास इसके अध्यक्ष बने और मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव बने थे। अगला प्रश्न है कि 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किसने किया? तो 1923 में स्वराज पार्टी का गठन सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने किया था। नेक्स्ट सेम प्रश्न, स्वराज दल की स्थापना किसने की? तो स्वराज दल की स्थापना ऑप्शन नंबर डी ने की। नेक्स्ट, निम्न में से कौन स्वराज पार्टी के गठन से संबंधित थे? तो स्वराज पार्टी के गठन से विकल्प नंबर दो और चार संबंधित थे। देखिए ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट, मोतीलाल नेहरू और सी आर दास द्वारा 1923 ईस्वी में गठित पार्टी का नाम क्या था? तो इन दोनों के द्वारा गठित पार्टी का नाम था स्वराज पार्टी। ठीक है, नेक्स्ट, मोतीलाल नेहरू स्वराज दल के नेता थे, निम्न में से कौन नहीं था बताइए। A Srinivasa Iyengar, B Chittaranjan Das, C Vitthal Bhai Patel या सी सी राजगोपालाचारी। तो सी राजगोपालाचारी जो है वह स्वराज दल के नेता नहीं थे। इन्हीं के नेतृत्व में जो है स्वराज पार्टी की स्थापना के लिए जब गया अधिवेशन हो रहा था तो लोगों ने या परिवर्तन विरोधियों ने इस प्रस्ताव को पास नहीं होने दिया था। इस कारण आप आसानी से कह सकते हैं कि सी राजगोपालाचारी हो गए या राजेंद्र प्रसाद हो गए, यह सब स्वराज पार्टी के सदस्य नहीं थे। देखिए, सी राजगोपालाचारी स्वराज दल के नेता नहीं थे। इन्हीं के नेतृत्व में परिवर्तन विरोधियों ने दिसंबर 1922 में कांग्रेस के गया अधिवेशन में परिवर्तन समर्थकों यानी कि जो लोग काउंसिलों में प्रवेश करना चाहते थे और काउंसिलों में प्रवेश कर सरकार के नित नए क्या कहेंगे उसको, डे टू डे वर्क को क्या बोलेंगे, जो भी है, तो सरकार के डे टू डे वर्क को जो है रोकना चाह रहे थे या उसमें अवरोध उत्पन्न करना चाह रहे थे, उनके प्रस्ताव को पास नहीं होने दिया था। किसके नेतृत्व में? सी राजगोपालाचारी के नेतृत्व में परिवर्तन विरोधियों ने। परिणाम, परिणामतः सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने जनवरी 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना की, जिसमें श्रीनिवास अय्यंगर मद्रास प्रांत में स्वराज पार्टी के संस्थापक थे। एन सी केलकर स्वराज दल के अन्य प्रमुख नेताओं में से एक थे। 1925 में विट्ठल भाई पटेल का सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का अध्यक्ष चुना जाना स्वराजियों की एक महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। नेक्स्ट, निम्न में से कौन एक स्वराज पार्टी से संबंधित नहीं थे? तो स्वराज पार्टी से बताइए कौन नहीं संबंधित थे? Option number D doctor Rajendra Prasad. Next और अगला प्रश्न, बिहार में स्वराज दल का गठन किसने किया? A Shri Krishna Singh, B Ramlal Shah, C Bankim Chandra Mitra या डी सचिंद्र सान्याल अथवा ई उपर्युक्त में से कोई नहीं या उपर्युक्त में से एक से अधिक। फिलहाल इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, बिहार में स्वराज दल का नेतृत्व जो है श्री कृष्ण सिंह ने किया था। नेक्स्ट पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित घटनाओं का सही कालक्रम क्या है? पहला लखनऊ समझौता, दूसरा स्वराज दल की स्थापना, तीसरा जलियांवाला बाग हत्याकांड और चौथा बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु। कूट के माध्यम से आपको अपना सही उत्तर चुनना है। ऑप्शन है ए पहला, चौथा, तीसरा और दूसरा, बी चौथा, तीसरा, पहला और दूसरा, सी पहला, तीसरा, चौथा और दूसरा और डी पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। आसान है। लखनऊ समझौता आपने देखा यह 1916 में हुआ था।
स्वराज दल की स्थापना जो है 1923 में हुई थी। जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 में हुआ था। तो बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु असहयोग आंदोलन के प्रथम दिन यानी कि 1 अगस्त 1920 को हुई थी। अब क्रम लगा लीजिए, तो सबसे पहले आएगा पहला यानी कि लखनऊ समझौता, उसके बाद आएगा तीसरा यानी कि जलियांवाला बाग हत्याकांड यानी कि पहला तीसरा, उसके बाद आएगा स्वराज दल, उसके बाद आएगा बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु यानी कि चौथा। तो पहला, तीसरा, चौथा और फिर दूसरा, यह है ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। देखिए यहाँ पर दिया भी हुआ है, लखनऊ समझौता जो है यह 1916 का है, जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 का है, बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु 1 अगस्त 1920 को यानी कि असहयोग आंदोलन की शुरुआत के प्रथम दिन ही हो गई थी और स्वराज दल की स्थापना वर्ष 1923 में हुई थी। स्वतंत्रता पूर्व भारत में निम्नलिखित में से किसने केंद्रीय विधानसभा में स्वराज दल का समर्थन किया? तो A M A Jinnah, B Maulana Abul Kalam Azad, C doctor Rajendra Prasad या डी जवाहरलाल नेहरू। फिलहाल इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, केंद्रीय विधान दल <clears throat> केंद्रीय विधानसभा में स्वराज दल का समर्थन या स्वराज दल को नेतृत्व प्रदान किया था मोहम्मद अली जिन्ना ने, ठीक है, जिसमें हिंदू महासभा के अध्यक्ष मदन मोहन मालवीय भी शामिल थे। देखिए नवंबर 1923 में विधान परिषद के चुनाव हुए। सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली की 101 निर्वाचित सीटों में 42 में स्वराज पार्टी की जीत हुई। मध्य प्रांत में इनको स्पष्ट बहुमत, बंगाल में ये सबसे बड़े दल, बम्बई तथा संयुक्त प्रांत यानी कि उत्तर प्रदेश में इनको अच्छी सफलता और मद्रास तथा पंजाब में जातिवादी और सांप्रदायिकता की लहर के कारण इनको खास सफलता नहीं मिली। सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में स्वराजियों ने एक साझा राजनीतिक मोर्चा बनाया। इसमें जिन्ना के नेतृत्व में उनके समर्थक उदारवादी और व्यक्तिगत रूप से कुछ विधायक जैसे मदन मोहन मालवीय भी शामिल थे इस राजनीतिक मोर्चे में, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन देशबंधु के नाम से प्रसिद्ध है? A Chandrashekhar, B Chittaranjan Das, C A O Hume या डी एनी बेसेंट। देखिए देशबंधु के रूप में दो व्यक्तियों का नाम प्रसिद्ध है। एक तो सी एफ एंड्रूज जो गांधी जी के सहयोगी हुआ करते थे, पत्रकार थे जो वे, और दूसरे थे चितरंजन दास, ठीक है। तो ध्यान में रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही है, चितरंजन दास या सी आर दास आप इन्हें कह सकते हैं। चितरंजन दास को देशबंधु के नाम से जाना जाता था। इसका अर्थ होता है the friend of nation. Chittaranjan Das England से वकालत की पढ़ाई करने के बाद स्वदेश आए और यहाँ पर एडवोकेट या बैरिस्टर हो गए थे। वकील के रूप में इनको सबसे बड़ी सफलता अलीपुर बम कांड केस कब का हुआ था? 1908 ना कि 1907, शायद 1908 का है, जिसमें 33 क्रांतिकारियों को गिरफ्तार कर लिया गया था और उसमें जो है शामिल थे प्रमुख रूप से अरविंद घोष। हालांकि चितरंजन दास ने अरविंद घोष को जो है वह बचा लिया था अपनी वकालत के माध्यम से या इनका केस लड़ते हुए, ठीक है। तो चितरंजन दास की यह सबसे बड़ी सफलता थी कि इन्होंने अलीपुर बमकांड केस में अरविंद घोष का बचाव किया था। इन्होंने मोतीलाल नेहरू के साथ मिलकर के स्वराज पार्टी की स्थापना की 1923 में। अगला प्रश्न है कि स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए, केवल वर्गों के लिए नहीं, के प्रसिद्ध सूत्र की घोषणा की ए सी आर दास ने, बी सी राजगोपालाचारी ने, सी मोतीलाल नेहरू ने या डी गोपीनाथ साहा ने। चलिए, जो सही आंसर है इसका वह है ऑप्शन नंबर ए। यह कथन जो है सी आर दास या चितरंजन दास का है कि स्वराज जो है वह आम जनता के लिए होना चाहिए, न कि केवल वर्ग विशेष के लिए। नेक्स्ट और अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि कांग्रेसी नेताओं द्वारा मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट की निंदा करने पर कई नरमपंथी नेताओं ने पार्टी को छोड़कर निम्न में से कौन सी पार्टी का गठन किया? A Swaraj party, B Indian Freedom Party, C Independence Federation of India या डी इंडियन लिबरल फेडरेशन। चलिए, जो सही आंसर है इसका वह स्वराज पार्टी नहीं, वह है इंडियन लिबरल फेडरेशन। देखिए, यह सुरेंद्रनाथ बनर्जी के नेतृत्व में गठित एक पार्टी थी। इस पार्टी का गठन 1918 में किया गया था और इन्होंने सरकार के साथ मिल करके काम करने के प्रस्ताव को या फिर सरकार के साथ मिल करके काम करने की नीति को अपनाया था, ठीक है। और इनके द्वारा 1919 के अधिनियम का समर्थन किया गया था, जबकि गांधी जी के नेतृत्व वाली कांग्रेस पार्टी जो है वह 1919 के अधिनियम का विरोध कर रही थी, ठीक है। इसी प्रकार से हिंदू महासभा की स्थापना 1915 में की गई थी, 19 कह रहा हूँ, 1915 में हिंदू महासभा की स्थापना की गई थी, जिसमें जिसके प्रथम अध्यक्ष थे कासिम बाजार के महाराजा। उनका नाम कहीं-कहीं ही मिलता है, फिलहाल मुझे नहीं मिला है। आइए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। मॉन्टेग्यू घोषणा के संबंध में कांग्रेस में मत भिन्नता के फलस्वरूप अंततः कांग्रेस का पुनः विघटन हुआ। सूरत विघटन 1907 के समय उदारवादियों ने उग्रवादियों को कांग्रेस से निष्कासित कर दिया था, लेकिन इस बार यानी कि 1919 के अधिनियम का समर्थन देने या समर्थन नहीं देने के विरोध में उदारवादियों ने ही कांग्रेस को छोड़ दिया। सुरेंद्रनाथ बनर्जी के नेतृत्व में कांग्रेस के उदारवादी और नरमपंथी नेताओं ने मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों का स्वागत किया। कांग्रेस से अलग होकर के इंडियन लिबरल फेडरेशन या अखिल भारतीय उदारवादी संघ की स्थापना की। वर्ष 1918 में इस संघ की स्थापना की गई थी।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किन लोगों ने 16 दिसंबर 1922 को इंडिपेंडेंट पार्टी बनाने का निर्णय लिया था? नीचे दिए कूट से सही उत्तर चुनिए। पहला लाला हरदयाल, दूसरा मदन मोहन मालवीय, तीसरा मोहम्मद अली जिन्ना और चौथा मोतीलाल नेहरू। कूट है ए एक तथा दो, बी दो तथा तीन, सी तीन तथा चार और डी दो एवं चार। तो मदन मोहन मालवीय को हमने पढ़ा कि यह जो है राजनीतिक मोर्चा, उस राजनीतिक मोर्चा में शामिल थे जिसका गठन स्वराजियों द्वारा केंद्रीय लेजिस्लेटिव असेंबली में किया गया था और जिसका नेतृत्व कर रहे थे मोहम्मद अली जिन्ना। और बाकी मोतीलाल नेहरू के बारे में हमने पढ़ा ही है कि यह जो है स्वराज पार्टी के गठन के लिए जिम्मेदार एक व्यक्ति थे और महासचिव भी बने थे यह स्वराज पार्टी के। तो इसका जो सही आंसर है वह है option number D, Madan Mohan Malviya एवं मोतीलाल नेहरू। देखिए 16 दिसंबर 1922 को इंडिपेंडेंट पार्टी बनाने का निर्णय मदन मोहन मालवीय तथा मोतीलाल नेहरू ने लिया था। मदन मोहन मालवीय हिंदू महासभा के संस्थापक सदस्य थे। इन्होंने वर्ष 1916 में बीएचयू यानी कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की भी स्थापना की थी। मोतीलाल नेहरू ने सी आर दास के साथ मिलकर के स्वराज पार्टी की भी स्थापना की थी। गांधी जी ने अपना पहला सार्वजनिक भाषण इसी बीएचयू के उद्घाटन के दौरान ही दिया था। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। भारत में अपना पहला सार्वजनिक भाषण उन्होंने जब दिया था तो वह समय था बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के उद्घाटन का। नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का प्रथम भारतीय अध्यक्ष कौन था? तो सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के प्रथम भारतीय अध्यक्ष थे वल्लभ भाई जे पटेल। वल्लभ भाई जे पटेल नहीं, विट्ठल भाई जे पटेल, ठीक है, नाम से मैं भी कंफ्यूज हो गया। ऑप्शन नंबर बी। देखिए सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के प्रथम भारतीय अध्यक्ष या स्पीकर थे विट्ठल भाई जे पटेल, जो वर्ष 1925 में इसके अध्यक्ष बने। ये स्वराज पार्टी के भी सह संस्थापक थे। अगला प्रश्न है कि वे राष्ट्रीय नेता कौन थे जो 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष निर्वाचित हुए? तो वह राष्ट्रीय नेता थे विट्ठल भाई जे पटेल, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि अगस्त 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन था? तो 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष थे विट्ठल भाई पटेल। इसी के साथ यह चैप्टर समाप्त होता है। हमारा अगला चैप्टर है साइमन कमीशन, जिसकी नियुक्ति की गई थी 8 नवंबर 1927 को इंग्लैंड में बर्केनहेड के द्वारा। फिलहाल इसके बारे में आइए थोड़ी सी बात और थोड़ी सी जानकारी इसके प्रश्नों पर चलने से पहले हम लोग कर लेते हैं। देखिए, दरअसल 1919 के अधिनियम पर विचार करने के लिए इसके प्रावधानों के बारे में या किस प्रकार से यह कार्य कर रहा है इसकी जांच करने के लिए उस 1919 के अधिनियम में ही यह प्रावधान किया गया था कि इस अधिनियम के लागू होने के 10 वर्ष बाद एक आयोग गठित किया जाएगा जो कि भारत में हुए प्रशासनिक सुधारों के बारे में जांच करेगा। ठीक है, लेकिन अभी 10 वर्ष होने में समय था, 1919 से 1929 तक का समय था, लेकिन 1927 में ही इस साइमन कमीशन की नियुक्ति यानी कि प्रावधान में दिए गए समय से पूर्व दो वर्ष पूर्व ही इस आयोग की नियुक्ति कर दी गई थी, जिसका कारण यह था कि जब यह आयोग नियुक्त किया गया था उस समय ब्रिटेन में कंजर्वेटिव पार्टी की सरकार थी और दो वर्ष बाद उसको ऐसा लग रहा था उस कंजर्वेटिव पार्टी को कि आने वाले चुनाव में उसकी हार जो है वह निश्चित है और लेबर पार्टी जो है यानी कि लंदन का श्रमिक दल जो है वह सरकार बनाने में सफल हो जाएगा। और श्रमिक दल चूंकि भारतीय समर्थक था या फिर यूं कह लीजिए तो कुछ अधिक उदारवादी था, तो उनको डर था कि कहीं ऐसा ना हो कि लंदन की यह लेबर पार्टी जो है भारतीयों के समर्थक वाले सदस्यों को इसमें नियुक्त कर दे। जो आयोग इस अधिनियम यानी 1919 के अधिनियम की जांच करेगा उसमें भारतीय समर्थक लोगों को ना नियुक्त कर दे। इस कारण दो वर्ष पूर्व ही इस साइमन कमीशन की नियुक्ति कर दी जाती है लंदन की कंजर्वेटिव पार्टी की सरकार के द्वारा। और फिलहाल जॉन साइमन की नियुक्ति की जाती है उस समय के भारत राज्य सचिव बर्केनहेड के द्वारा। ठीक है, हालांकि इस सात सदस्यीय साइमन कमीशन में एक भी भारतीय सदस्य न होने के कारण इसका संपूर्ण भारत में बहुत भारी मात्रा में विरोध किया गया। इसी विरोध के दौरान 27 दिसंबर 1927, 8 नवंबर 1927 को इस आयोग की नियुक्ति की गई थी। ठीक है, और जिसके ठीक बाद 27 नवंबर 1927 को मद्रास में कांग्रेस का एक अधि सत्ताईस नवंबर कह रहा हूँ, 27 दिसंबर 1927 को मद्रास में कांग्रेस का अधिवेशन होता है, जिसमें साइमन कमीशन के पूर्ण बहिष्कार का निर्णय लिया गया। और इस समय कांग्रेस के इस अधिवेशन की अध्यक्षता कर रहे थे एम ए अंसारी, मोहम्मद हामिद अंसारी, यही होगा ना। तो फिलहाल चूंकि सभी अंग्रेज सदस्य थे इस साइमन कमीशन में, इस कारण इसको जो है श्वेत कमीशन भी कहा गया। लेकिन भारत की सभी पार्टियों ने इसका विरोध नहीं किया था। भारत में जो राजनीतिक दल इस साइमन कमीशन का विरोध कर रहे थे उसमें शामिल था लिबरल फेडरेशन, भारतीय औद्योगिक वाणिज्यिक कांग्रेस, हिंदू महासभा, किसान मजदूर पार्टी और जिन्ना के गुट वाले मुस्लिम लीग के कुछ लोग इसका विरोध कर रहे थे। लेकिन कुछ ऐसी पार्टियां या कुछ ऐसे लोग भी थे जो इसका समर्थन कर रहे थे, जिसमें शामिल था <clears throat> Mohammad Shafi के नेतृत्व वाला Muslim League, Justice Party, All India Achhut Association और केंद्रीय सिख संघ। ठीक है, और जहां भारत में यह आयोग तीन नवंबर के आसपास आया, तीन फरवरी 1928 को यह साइमन कमीशन पहली बार भारत में आया था और यह आया था कहाँ पर, बम्बई में। ठीक है, हालांकि यह आयोग देश में जहां-जहां भी गया वहां-वहां पर भी साइमन गो बैक के नारे लगाए गए, देशव्यापी हड़ताल का आयोजन किया गया और अपने कुल कार्यकाल यानी कि 1928 से 29 के दौरान यह कमीशन कुल दो बार ही भारत आया और इसने यानी कि साइमन कमीशन ने मई 1930 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत कर दी, जिस पर लंदन में आयोजित होने वाले गोलमेज सम्मेलन में विचार होना था। इसी के साथ यहीं पर आइए नेहरू रिपोर्ट को भी थोड़ा जान लेते हैं। देखिए, जब राज्य सचिव साइमन राज्य सचिव बर्केनहेड ने साइमन कमीशन को नियुक्त किया और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा उसका भारी मात्रा में विरोध किया गया, तो बर्केनहेड ने उस समय भारतीय नेताओं को यह चुनौती दी कि उनके पास यह क्षमता नहीं है कि वह किसी भी प्रकार के संवैधानिक प्रक्रियाओं का या संवैधानिक नियमों का निर्माण कर सकते हैं। इस कारण बर्केनहेड की यह बर्केनहेड के इस स्टेटमेंट या इस कथन को जो है भारतीय नेताओं के द्वारा एक चुनौती के रूप में स्वीकार किया गया और तुरंत ही फरवरी 1928 फरवरी 1928 में दिल्ली में पहला सर्वदलीय सम्मेलन बुलाया गया, जिसमें एक ऐसे संविधान के निर्माण की योजना बनाई गई जिसमें पूर्णतया उत्तरदायी सरकार की व्यवस्था हो। आगे चल कर के मई 1928 में दोबारा से दूसरी बार सर्वदलीय सम्मेलन बुलाया गया और यह स्थान था इस समय बम्बई में। ठीक है, पहला सर्वदलीय सम्मेलन फरवरी 1928 में दिसंबर दिल्ली में आयोजित किया गया था, जिसमें निर्णय लिया गया ऐसे संविधान को बनाया जाए जिसमें पूर्णतः उत्तरदायी सरकार की व्यवस्था हो। दूसरा कमीशन, दूसरा सर्वदलीय बैठक जो है वह बुलाया गया बम्बई में मई 1928 में और इस दूसरे सर्वदलीय सम्मेलन में मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में एक आठ सदस्यीय कमीशन का या कमेटी का गठन किया गया। इस कमेटी में मोतीलाल नेहरू के अलावा अन्य शामिल प्रमुख सदस्यों में थे तेज बहादुर सप्रू, सुभाष चंद्र बोस, एम एस रैना, मंगल सिंह, अली इमाम, जी आर प्रधान, शोएब कुरैशी आदि लोग। इस समिति ने या मोतीलाल नेहरू के अध्यक्षता वाली इस समिति ने अपनी रिपोर्ट अगस्त 1928 में पेश कर दी और इस रिपोर्ट को मोतीलाल नेहरू के नाम से ही नेहरू रिपोर्ट के नाम की संज्ञा दी गई। इस रिपोर्ट की अगर प्रमुख सिफारिशों के बारे में बात करें तो इसमें भारत को अधिराज्य का दर्जा देने यानी डोमिनियम स्टेट का दर्जा देने की मांग की गई। साथ ही साथ यह कहा गया कि भारत में एक संघ होगा जिसके नियंत्रण में जिसके नियंत्रण में केंद्र में द्विसदनीय विधानमंडल होगा और जो मंत्रिमंडल है वह सदन के प्रति उत्तरदायी होगा। केंद्र और प्रांतों में संघीय आधार पर शक्तियों का विभाजन किया जाएगा, लेकिन जो अवशिष्ट शक्तियां होंगी वह शक्तियां जो है केंद्र में निहित रहेंगी। ध्यान चल देते चलिएगा, अवशिष्ट शक्तियां केंद्र में निहित होने की बात कही गई। सिंध और बम्बई को पृथक करके अलग-अलग राज्य बनाए जाने की बात की गई। उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत को ब्रिटिश भारत के अन्य प्रांतों के समान वैधानिक स्तर प्रदान किए जाने की बात की गई।
और साथ ही साथ इसमें जो है वयस्कों के लिए मताधिकार, महिलाओं के लिए समान अधिकार, धर्म का हर प्रकार से राज्यों से पृथक्करण, भाषाई आधार पर प्रांतों के गठन का भी प्रावधान किया गया। किस आधार पर? भाषाई आधार पर प्रांतों के गठन की बात भी स्वीकार की गई थी इस नेहरू रिपोर्ट में। और वयस्क मताधिकार की बात करता है यह नेहरू रिपोर्ट। और साथ ही साथ सांप्रदायिक आधार पर जो पृथक निर्वाचन मंडल चल रहा था उसको अस्वीकार कर देने की बात कही गई और यह कहा गया कि जो निर्वाचन होगा वह संयुक्त प्रक्रिया के माध्यम से होगा, स्थान जो है वह आरक्षित रहेंगे लेकिन निर्वाचन की प्रक्रिया संयुक्त निर्वाचन होगी। ठीक है, लेकिन यह भी कहा गया कि यह व्यवस्था यानी कि संयुक्त निर्वाचन की यह व्यवस्था उन प्रांतों में लागू नहीं होगी जहां पर भी मुसलमान जो है वह बहुसंख्यक की स्थिति में होंगे। अपने नेहरू रिपोर्ट में यह भी इन्होंने कहा कि गवर्नर जनरल की स्थिति जो है वह अब संवैधानिक मुखिया भर की रहेगी। इसके साथ साथ इन्होंने देसी राज्यों के अधिकारों के बारे में भी बात करते हुए यह कहा कि उनके अधिकार और विशेषाधिकार सुनिश्चित रहेंगे। उत्तरदायी शासन के पश्चात ही किसी राज्य को संघ में शामिल किया जाएगा। तो इस प्रकार से हमने नेहरू रिपोर्ट इन सबको देखा। हालांकि जो डोमिनियम स्टेट की बात थी उससे जो है कांग्रेस के कुछ नेता जिनमें सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू और सत्यमूर्ति जैसे युवा नेता शामिल थे, इनके द्वारा डोमिनियम स्टेटस की जगह पूर्ण स्वराज कांग्रेस का लक्ष्य बनाए जाने की मांग की जा रही थी। अंततोगत्वा जब इनकी मांग नहीं स्वीकार की गई तो इन्होंने अलग होकर के सुभाष चंद्र बोस, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सत्यमूर्ति आदि लोगों ने मिल करके ऑल इंडिया इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की। कब? 1928 में ही। और यह भी जान लीजिए कि इसी मुद्दे को यानी डोमिनियम स्टेटस और पूर्ण स्वराज के मुद्दे को लेकर के जो विवाद उत्पन्न हुआ था उसी के कारण 1928 में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में यह जो सर्वदलीय सम्मेलन की रिपोर्ट थी वह स्वीकार नहीं हो सकी थी। ठीक है, तो हमने कहाँ तक देख लिया? ऑल इंडिया इंडिपेंडेंस लीग तक की बात को देख ली है। तो फिलहाल आइए प्रश्नों के माध्यम से सारी चीज़ों को कंप्लीट करने का प्रयास करते हैं जल्दी जल्दी। पहला प्रश्न है कि साइमन कमीशन भारत किस वर्ष आया? तो साइमन कमीशन जो है वह आया था 3 फरवरी 1928 को भारत, और इसकी नियुक्ति की गई थी 8 नवंबर 1928 को, 27 को। देखिए, वर्ष 1919 में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड एक्ट में 10 वर्ष पर इसकी समीक्षा हेतु तो एक संवैधानिक आयोग के गठन का प्रावधान था। आयोग को यह देखना था कि यह अधिनियम व्यवहार में कहाँ तक सफल रहा था तथा उत्तरदायी शासन की दिशा में कहाँ तक प्रगति करने की स्थिति में है। ब्रिटेन की कंजर्वेटिव सरकार ने इसकी समीक्षा हेतु दो वर्ष पूर्व ही नवंबर 1927 में साइमन कमीशन की नियुक्ति कर दी। जॉन साइमन की अध्यक्षता में गठित इस आयोग में कुल सात सदस्य थे, जो कि सभी सदस्य अंग्रेज थे और कोई भी भारतीय इसका सदस्य नहीं था।
इसीलिए भारतीयों ने इसे श्वेत कमीशन कहा और इसका बहिष्कार किया। साइमन कमीशन 3 फरवरी 1928 को पहली बार बम्बई आ गया था। नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि साइमन कमीशन के आने के विरुद्ध भारतीय जन आंदोलन क्यों हुआ? ए, भारतीय 1919 के अधिनियम की कार्रवाई का पुनरीक्षण कभी नहीं चाहते थे। बी, साइमन कमीशन ने प्रांतों में द्विशासन की समाप्ति की थी। सी, साइमन कमीशन में कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था। या डी, साइमन कमीशन ने देश के विभाजन का सुझाव दिया था। चलिए, तो इसका जो सही आंसर है वह है option number C, Simon commission में कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था। इस कारण जैसे ही यह कमीशन आया संपूर्ण भारत में जन आंदोलन की लहर दौड़ पड़ी। नेक्स्ट, लाहौर में देखिए साइमन कमीशन के विरोधी जुलूस का नेतृत्व करते समय पुलिस के लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय गंभीर रूप से घायल हो गए थे और पुलिस द्वारा की गई इस बर्बरतापूर्वक पिटाई के कारण ही लाला लाजपत राय की मृत्यु भी हो गई थी। ठीक है, फिलहाल साइमन आयोग नियुक्त किया गया था ए 1925 में, 1927 में, 1928 में या डी 1930 में। चलिए, तो साइमन आयोग को नियुक्त किया गया था नवंबर 1927 में, 8 नवंबर 1927 को। नेक्स्ट, 1928 ईस्वी में साइमन कमीशन भारत में किस उद्देश्य से आया? ए, प्रशासनिक सुधारों पर विचार के लिए, बी, शिक्षा में सुधार के लिए, सी, कृषि क्षेत्र में सुधार के लिए या डी, सैनिक क्षमता के मूल्यांकन के लिए। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, प्रशासनिक सुधारों। 1919 में हुए प्रशासनिक सुधारों पर विचार करने के लिए 1928 में साइमन कमीशन भारत आया था। अगला प्रश्न है कि भारतीयों ने साइमन कमीशन का बहिष्कार किया था क्योंकि पहला, इसे भारत विभाजन हेतु बनाया गया था, दूसरा, इसमें लेबर पार्टी का कोई प्रतिनिधि नहीं था, सी, इसका कोई सदस्य भारतीय नहीं था या डी, जनरल डायर इसके अध्यक्ष थे। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह सामान्य सा है, इसका कोई भी सदस्य जो है वह भारतीय नहीं था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से साइमन कमीशन का कौन एक सदस्य उदारवादी दल का था? A sir John Simon, B major Attlee, C Stephen Walsh या डी विस्काउंट बर्नहम। चलिए, तो साइमन कमीशन के अध्यक्ष सर जॉन साइमन ही लिबरल पार्टी या उदारवादी दल से संबंधित थे। ठीक है, जबकि यहाँ देखिए साइमन कमीशन के अध्यक्ष सर जॉन साइमन उदारवादी दल के थे, जबकि भारत की स्वतंत्रता उन्नीस सौ सैंतालीस के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली, क्लीमेंट एटली इस कमीशन में श्रमिक दल के सदस्य के रूप में शामिल थे। ठीक है, नेक्स्ट, किसके सुझावों पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया? A Lord Reading, B Lord Chelmsford, C Sir John Simon या डी लॉर्ड इरविन। चलिए, जो सही आंसर है इसका वह है option number D, Lord Irwin के सुझावों पर भारतीयों को साइमन कमीशन में शामिल नहीं किया गया था। देखिए, इरविन के सुझाव पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया। साइमन कमीशन 1928 में भारत पहुंचा। इसमें कोई भी सदस्य भारतीय न होने के कारण भारत में इसका व्यापक विरोध भी हुआ था। अगला प्रश्न है, कथन और कारण के रूप में यह प्रश्न है, जिसमें कथन ए है कि कांग्रेस ने साइमन आयोग का बहिष्कार किया था। कारण आर है कि साइमन आयोग में एक भी सदस्य भारतीय नहीं था। आपको बताना है उपरोक्त के संदर्भ में निम्न में से कौन सा एक सही है विकल्प। ए, ए और आर दोनों सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या है। बी, ए और आर दोनों सही हैं किंतु आर सही व्याख्या नहीं है आर ए की। सी, ए सही परंतु आर गलत है और डी, ए गलत परंतु आर सही है। चलिए, तो जो सही आंसर है इसका वह है ऑप्शन नंबर ए, कांग्रेस ने साइमन आयोग का इसी कारण बहिष्कार किया था क्योंकि इसमें कोई भी सदस्य जो है वह भारतीय नहीं था, यह एक श्वेत कमीशन था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन साइमन कमीशन के संबंध में सही है? कथनों के नीचे दिए कूट से आपको सही उत्तर चुनना है। पहला, उसकी नियुक्ति 1919 के एक्ट के क्रियान्वयन की पूछताछ के लिए की गई थी। दूसरा, उसके अध्यक्ष सर जॉन साइमन थे। तीसरा, उसने संघीय प्रकार के सरकार की संस्तुति की थी। और चौथा, भारतीय नेताओं ने उसका विरोध किया था। कूट है ए केवल एक तथा दो, बी केवल एक, दो तथा तीन, सी केवल दो, तीन तथा चार या डी उपर्युक्त सभी। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी के सभी कथन जो है यह सही है। साइमन कमीशन ने एक संघीय सरकार की संस्तुति की थी या एक संघीय प्रकार के सरकार की बनाने की बात कही थी अपने रिपोर्ट में। इसके अध्यक्ष सर जॉन साइमन थे। इसका गठन 1919 के एक्ट के पूछताछ या क्रियान्वयन के लिए किया गया था कि क्या वह सही है या उसमें क्या-क्या कमियां रह गई हैं। और चूंकि इसमें कोई भी सदस्य भारतीय नहीं था, इस कारण भारतीय नेताओं ने इस कमीशन का विरोध किया था। देखिए, भारत सरकार 1919 के प्रावधानों के अनुसार अधिनियम पारित होने के 10 वर्ष पर एक वैधानिक कमीशन की नियुक्ति की जानी थी, जिसे वर्ष 1919 के अधिनियम के कार्य संचालन की जांच पड़ताल करनी थी और आवश्यक होने पर भावी सुधारों को भी प्रस्तावित करना था। इसी उद्देश्य से नवंबर 1927 में साइमन कमीशन का गठन किया गया। साइमन कमीशन में ब्रिटिश संसद के सात सदस्य शामिल थे।
जॉन साइमन इसके अध्यक्ष थे और इस कमीशन में कोई भी भारतीय जो है वह सदस्य नहीं था। फलस्वरूप भारतीय नेताओं ने इसका विरोध करने का निर्णय लिया। साइमन आयोग का प्रस्ताव था कि केंद्रीय विधानमंडलों को पुनर्गठित किया जाए, जिसमें एक इकाई की भावना को छोड़ करके संघीय भावना हो और इसके सदस्य जो है वह परोक्ष पद्धति से प्रांतीय विधानमंडलों के माध्यम से चुने जाए, जैसे अमेरिका का चुनाव होता है राष्ट्रपति का। ठीक है, बिल्कुल आसानी से समझिए, हमारे यहाँ के राष्ट्रपति का चुनाव होता है या राज्यसभा के सदस्यों का जैसे चुनाव होता है, उसे आप समझ लेंगे ज़्यादा अच्छे से। ठीक है, तो 3 फरवरी 1928 को जिस दिन साइमन कमीशन बम्बई पहुंचा, उस दिन देशव्यापी हड़ताल आयोजित की गई। कमीशन जहां भी गया वहां पूर्णतया हड़ताल रखी गई। साइमन कमीशन वापस जाओ के नारे भी जुलूस ने लगाए। नेक्स्ट, साइमन कमीशन की सिफारिशों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? ए, इसने प्रांतों में द्वैध शासन, इसने प्रांतों में ए इसने प्रांतों में द्वैध शासन को उत्तरदायी सरकार द्वारा प्रतिस्थापित करने की संस्तुति की। बी, इसने गृह विभाग के अधीन अंतर प्रांतीय परिषद स्थापित करने का सुझाव दिया। सी, इसने केंद्र में द्विसदनीय विधायिका के उन्मूलन का सुझाव दिया। या डी, इसने भारतीय पुलिस सेवा इस प्रावधान के साथ सृजित करने की संस्तुति की कि ब्रिटिश भर्ती का भारतीय भर्ती की तुलना में वेतन तथा भत्ता अधिक हो। चलिए, तो साइमन कमीशन के संदर्भ में जो कथन सही है वह है ऑप्शन नंबर ए, इसके द्वारा प्रांतों में द्वैध शासन को उत्तरदायी सरकार द्वारा प्रतिस्थापित करने की संस्तुति दी गई थी। बाकी अन्य सभी स्टेटमेंट जो है वह गलत हैं। नेक्स्ट, लाला लाजपत राय घायल हुए थे। ए, साइमन कमीशन के विरोध में हुए लाठीचार्ज में। बी, रोलेट एक्ट के विरोध में हुए लाठीचार्ज में। सी, भारतीय भारत छोड़ो आंदोलन के समय हुए लाठीचार्ज में। या D, government of India act के विरोध में हुए लाठीचार्ज में। जो सही आंसर है वह है option number A, Simon commission के विरोध में हुए लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय घायल हुए थे। देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने दिसंबर 1927 में मद्रास में हुए अपने अधिवेशन में साइमन कमीशन के विरोध करने का निर्णय किया। 3 फरवरी 1928 को साइमन कमीशन बंबई पहुंचा। उस दिन देशव्यापी हड़तालें आयोजित हुई। कमीशन जहां गया वहां पूर्ण हड़ताल रखी गई और साइमन कमीशन वापस जाओ के नारे लगाए गए। लाहौर में साइमन कमीशन विरोधी जुलूस का नेतृत्व करने वाले जो व्यक्ति थे वह थे लाला लाजपत राय। और इसी जुलूस का नेतृत्व करते समय पुलिस के लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय गंभीर रूप से घायल हो गए। पुलिस द्वारा की गई इस बर्बरतापूर्वक पिटाई के कारण ही लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई। और मरने से पहले इन्होंने यह भी स्टेटमेंट दिया था कि मेरे ऊपर किए गए लाठियों का एक एक प्रहार ब्रिटिश सरकार के ताबूत की आखिरी कील साबित होगा।
नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि पंजाब केसरी की उपाधि किसको दी गई थी? A Bhagat Singh, B Ranjit Singh, C Lala Hardayal या डी लाला लाजपत राय। ऊपर उल्टा हो गया ना, सी लाला लाजपत राय और डी लाला हरदयाल। तो जो सही आंसर है वह है option number C, Punjab Kesari की उपाधि जो है वह लाला लाजपत राय को दी गई थी। देखिए इसमें देखने लायक तो कुछ है ही नहीं। अगला प्रश्न ही देखते हैं। कथन और कारण के रूप में यह प्रश्न है, जिसमें कथन ए है कि 1928 में लाहौर में लाला लाजपत राय के नेतृत्व में साइमन कमीशन का विरोध आयोजित किया गया था। कारण आर है कि साइमन कमीशन में एक भी भारतीय सदस्य नहीं था। आपको बताना है कि नीचे कौन सा विकल्प जो है वह सही है उपर्युक्त कथनों के संदर्भ में। ए ए और आर दोनों सत्य हैं और ए की सही व्याख्या आर करता है। बी ए और आर दोनों सत्य हैं और ए की सही व्याख्या आर नहीं करता है। सी ए सत्य परंतु आर गलत है और डी ए गलत परंतु आर सही है। तो जाहिर सी बात है इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या भी करता है। ठीक है, तीन फरवरी 1928 को इंग्लैंड से बम्बई पहुंचा था साइमन कमीशन। कोई भी सदस्य भारतीय नहीं था या सभी सदस्य साथ के साथों इसमें अंग्रेज थे, जिसमें उस समय क्या कहते हैं क्लीमेंट एटली भी शामिल थे, जो कि भारतीय स्वतंत्रता के समय भारत ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे, यह ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो लाहौर में लाला लाजपत राय ने साइमन कमीशन के विरोधी विरोध वाले जुलूस का नेतृत्व किया। इसी दौरान पुलिस की लाठीचार्ज में घायल होने के कारण इनकी मृत्यु भी हो गई थी। नेक्स्ट, नेहरू रिपोर्ट तैयार की थी ए एम एल नेहरू ने, बी जे नेहरू ने, सी आर के नेहरू ने या फिर डी बी एल नेहरू ने। फुल फॉर्म निकाल लीजिए, M L Nehru, Motilal Nehru, option number A सही है। देखिए, साइमन कमीशन 1927 के प्रत्युत्तर में नेहरू रिपोर्ट 1928 तैयार की गई, जिसमें भारत के नए डोमिनियम संविधान का खाका था। इसे तैयार करने वाली सर्वदलीय समिति के अध्यक्ष थे मोतीलाल नेहरू और जवाहरलाल नेहरू जो है इस समिति के सचिव थे। दो मुस्लिमों सहित कुल नौ लोग इस समिति के सदस्य थे, मोतीलाल नेहरू के अलावा आठ सदस्य। ठीक, मोतीलाल नेहरू अध्यक्ष। निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम भारत के लिए औपनिवेशिक स्वराज्य की मांग की थी? ए राजगोपालाचारी और सरदार पटेल ने, बी पंडित मोतीलाल नेहरू और गोविंद वल्लभ पंत ने, सी सर तेज बहादुर सप्रू और एम आर जयकर ने, या डी जवाहरलाल नेहरू और जगजीवन नारायण राम ने।
चलिए, तो फिलहाल दिए गए विकल्पों में से जो सही आंसर है वह है option number A Pandit Motilal Nehru, और ऑप्शन नंबर ए नहीं, ऑप्शन नंबर सी होगा तेज बहादुर सप्रू और एम आर जयकर ने सबसे पहले भारत के औपनिवेशिक स्वराज्य की मांग की थी या डोमिनियम स्टेटस की मांग की थी। देखिए, पंडित मोतीलाल नेहरू ने मार्च 1926 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में भारत के लिए औपनिवेशिक या स्वराज्य या डोमिनियम स्टेटस की मांग हेतु संविधान निर्माण के लिए एक प्रतिनिधि कॉन्फ्रेंस बुलाने की मांग की थी। हालांकि प्रश्न में इनके साथ गोविंद वल्लभ पंत का नाम दिया गया है जो कि इस मांग से संबंधित नहीं थे, इसलिए जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि तेज बहादुर सप्रू और M R Jayakar Nehru report तैयार करने वाली समिति में शामिल थे जिसने भारत के लिए औपनिवेशिक स्वराज्य की मांग रखी थी। अगला प्रश्न है कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के काल में काल के संदर्भ में नेहरू रिपोर्ट में निम्नलिखित में से किस किस की अनुशंसा की गई थी? पहला, भारत के लिए पूर्ण स्वतंत्रता। दूसरा, अल्पसंख्यकों हेतु आरक्षित स्थानों के लिए संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र। तीसरा, संविधान में भारतीयों के लिए मौलिक अधिकारों का प्रावधान। कूट के आधार पर आपको सही उत्तर चुनना है। ऑप्शन है ए केवल एक, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक और तीन या डी एक, दो और तीन। चलिए, जो सही आंसर है इसका वह है ऑप्शन नंबर बी, केवल दो और तीन, पूर्ण स्वराज नहीं, डोमिनियम स्टेटस की मांग की गई थी। ठीक है, या औपनिवेशिक स्वराज्य की मांग की गई थी नेहरू रिपोर्ट में। देखिए, नेहरू रिपोर्ट 1928 में भारत के लिए पूर्ण स्वतंत्रता के स्थान पर डोमिनियम स्टेटस या अधिराज्य की बात का दर्जा देने की बात कही गई थी। इसमें सांप्रदायिक आधार पर पृथक निर्वाचन मंडलों के स्थान पर अल्पसंख्यकों हेतु आरक्षित स्थानों के लिए संयुक्त निर्वाचन क्षेत्रों का प्रस्ताव था। साथ ही इसके तहत प्रस्तावित संविधान में भारतीयों के लिए भाषण देने, समाचार पत्र निकालने, सभाएं करने, संगठन बनाने आदि की स्वतंत्रता के अधिकार सहित विभिन्न मौलिक अधिकारों का भी प्रावधान किया गया था। नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन वर्ष 1928 में इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग के गठन से संबद्ध थे? पहला जवाहरलाल नेहरू, दूसरा सुभाष चंद्र बोस, तीसरा आचार्य नरेंद्र देव और चौथा जयप्रकाश नारायण। अपना उत्तर दिए गए कूट से चुनना है आपको। कूट है ए एक दो और तीन, बी दो तीन और चार, सी एक और दो या डी तीन और चार।
तो सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू और सत्यमूर्ति बताया था ना मैंने। ऑप्शन नंबर सी सही है। पहला और दूसरा जो है वह इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग के गठन से संबंधित थे। इसका गठन 1928 में किया गया था और इसने डोमिनियम स्टेटस के आगे बढ़कर के पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की थी। देखिए 1928 में इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग का गठन जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने मिलकर किया था। इसका उद्देश्य डोमिनियम स्टेटस से आगे पूर्ण स्वतंत्रता की मांग को मुखर करना था। इंडिपेंडेंस लीग ने ब्रिटिश राज के विरुद्ध प्रगतिशील शक्तियों को संगठित करने का भी महत्वपूर्ण कार्य किया था। नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि नेहरू रिपोर्ट डैश की अध्यक्षता में एक कमेटी द्वारा तैयार किया गया था और इसका विषय था डैश। ए मोतीलाल नेहरू और जवाहरलाल नेहरू, विषय था ब्रिटिश साम्राज्य के साथ भारत का रिश्ता। बी जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में और विषय था भारत में स्थानीय स्वशासन। सी मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में और विषय था भारत में संवैधानिक व्यवस्थाएं। या सी जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में और विषय था भारत में संवैधानिक व्यवस्थाएं। तो आसानी से आप लोग इसका आंसर दे सकते हैं। इसका जो सही आंसर है वह है option number C, Nehru report जो है वह मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में गठित अध्यक्षता में एक कमेटी द्वारा तैयार किया गया था जिसका विषय था भारत में संवैधानिक व्यवस्थाएं। आइए एक्सप्लेनेशन के माध्यम से एक बार पूरी चीज़ों को फिर से रिवाइज करते हैं। साइमन आयोग को नियुक्त करने वाले अनुदारपंथी राज्य सचिव लॉर्ड बिरकेनहेड बर्केनहेड के द्वारा के अनुसार भारतीय लोग संवैधानिक सुधार करने के लिए ठोस प्रस्ताव बनाने में असमर्थ थे। उन्होंने कहा कि भारतीय ऐसा संविधान बनाने में असमर्थ हैं जिसको सभी भारतीयों का व्यापक राजनीतिक समर्थन प्राप्त हो। इस चुनौती को भारतीयों द्वारा स्वीकार किया गया और एक योजना को अंतिम रूप देने के लिए फरवरी, मई और अगस्त में 1928 में सर्वदलीय अधिवेशन आयोजित किए गए। मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में आठ सदस्यीय समिति, कुल मोतीलाल नेहरू को मिला लेंगे तो नौ लोग थे, कुल नौ लोगों ने अगस्त 1928 में प्रस्तावित संविधान का प्रारूप प्रस्तुत किया। इसको मोतीलाल नेहरू के नाम पर नेहरू रिपोर्ट के नाम से भी जाना गया। मोतीलाल नेहरू ही इस रिपोर्ट के लेखक थे। इसमें सांप्रदायिक आधार पर अलग निर्वाचन मंडल की मांग को अस्वीकार किया गया। इस रिपोर्ट में डोमिनियम स्टेटस की मांग की गई थी। इसके अतिरिक्त अन्य सिफारिशें की गई, जैसे सब वयस्कों के लिए मताधिकार, महिलाओं के लिए समान अधिकार, यूनियन या संगठन बनाने की स्वतंत्रता और धर्म का हर प्रकार से राज्य से पृथककरण।
अगला प्रश्न है कि मुस्लिम लीग के निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना ने अपना चौदह सूत्री प्रस्ताव रखा था? चलिए, तो जो सही आंसर है इसका वह है option number C, Muslim League के वर्ष उन्नीस सौ उनतीस के अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना ने अपने चौदह सूत्री प्रस्ताव को रखा था नेहरू रिपोर्ट के खिलाफ। देखिए, अट्ठाईस मार्च उन्नीस सौ उनतीस को दिल्ली में मुस्लिम लीग का अधिवेशन हुआ, जिसमें जिन्ना ने नेहरू रिपोर्ट के विरोध स्वरूप चौदह सूत्री प्रस्ताव रखा। नेहरू रिपोर्ट में संयुक्त रूप से चुनाव लड़ने की बात कही गई थी, जबकि इसमें चुनाव क्षेत्र की मांग की गई थी। नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि कांग्रेस दल की उग्र शाखा ने जिस एक प्रमुख नेता, जिसके एक प्रमुख नेता जवाहरलाल नेहरू थे, इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की स्थापना की, वह लीग किसके विरोध में स्थापित हुई? ए गांधी इरविन समझौता, बी होम रूल आंदोलन, सी नेहरू रिपोर्ट या डी मांटफोर सुधार। चलिए, तो जो सही आंसर है इसका वह है option number C, Nehru report के विरोध में इस लीग की स्थापना नेहरू और जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस के द्वारा उन्नीस सौ अट्ठाईस में की गई थी। देखिए, जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में युवा और उग्रवादी राष्ट्रवादियों ने नेहरू रिपोर्ट पर आपत्ति रखी। ये पूर्ण स्वराज्य को ही तत्कालिक राज्य के रूप में स्वीकार करने की मांग कर रहे थे। परिणामतः जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग के रूप में कांग्रेस के भीतर एक दबाव समूह का निर्माण किया था। ठीक है, तो फिलहाल इस लेक्चर में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion. अपने अगले लेक्चर में हम लोग आगे के चैप्टर्स के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो thank you, thank you very much for discussion. Channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।